आज की क्लास में हम प्रोपोजिशन की टॉपिक है इसको कंटीनु करेंगे लास्ट क्लासेज में हमने प्रोपोजिशन की में प्रोपोजिशन आफ टाइम को पढ़ा था इसमें एट पढ़ लिया हमने और भी पढ़ लिया by before from in since for आज हम पढ़ने यह आरें इसमें दूरिंग दूरिंग जो प्रोपोजिशन है उसका यूज कैसे होगा दूरिंग प्रोपोजिशन इसका यूज जो है before the non-period of time के पहले non-period of time जैसे people sacrificed people sacrificed people sacrificed their lives during दुद्सक्राइब आफ़ स선क्राइब और इसमें पीप्ल सैक्रिफाइज इसलिए यहां पर दूरिंग का यूज होगा नेक्स्ट प्रेपोजिशन है टू का यूज कैसे होगा टू जो है प्रेपोजिशन प्रेपोजिशन में इंडिकेट करेगा किसको एंड पॉइंट अफ एंड एंड एक्षन अनि किसी भी एक्षन का जो एंड है उसके पॉइंट पॉइंडिकेट करेगा जैसे मानों की फ्रॉम से तो हम स्टार्टिंग मानते हैं टू से एंड कैसे शी study from 5 to 8 यहाँ पर 2 end of time ke जस पहने next proposition है till या until इस फिर पोजिशन को पहले समझ लो इस तरह से इसका यूस होता है ये इंडिकेट करेगा ये डिनोड करेगा एंड पॉइंट अफ अफ एक्शन को जैसे कि टू ने किया सेम लेकिन इसमें कैसे होगा ये यूस के सब्सक्राइब जैसे कि ईसे सब्सक्राइब टीर डिनोड करेए ये अब इस सेंटीन को देखे हैं अफिस सलता है अंटिल जो है यहां पर यूज आया एंड ऑफ एक्शन है जिस वर्क का एंड है वो कब हो रहा उससे पहरी है जैसे एक और एक्जांपल देखते हैं वर्कल्स स्टार्टेड अफ टैन एंड वर्क तिल इवनिंग यहां पर वर्क कपता चलता है इवनिंग पर इसलिए तिल एंटिल का यूज होगा नेक्स्ट प्रपोजिशन है आफ्टर आफ्टर जो प्रपोजिशन है इसका मीन हमेशे का बतार लेटर दैन से है लेटर दैन जैसे पूजा आफ्टर फाइफ के बाद में इसने काम को पिनिश किया यह आज तक के लास में हमने पूरा प्रपोजिशन और टाइम को पड़ लिया है नेक्स्ट लास में हम प्रपोजिशन और केस को कवर करें झाल झाल